अब हम एक चीज जानते हैं कि जब बुद्धिसम और जैनिजम इंडियन सब कॉंटिनेट में थोड़ा सा अपने पैर पसारने लगा, लोगों ने following शुरू करी तो लोग monks बनने लगे थे, सादू, सन्यासी, अब ये सन्यासी साल भर विचरन, विहार करते थे, एक एक जगे जाके अपनी teachings देते थे, word spread करते थे, अब इनके साथ main परिशानी होती थी rainy seasons में, क्योंकि rainy seasons में दुर्गम पात प to walk on unknown territories, especially dangerous tracks, became more dangerous, एक तो dangerous track है, उपर से बारिश का ओडा है, so friends, इन लोगों को local followers जो होते थे, वो या तो अपने घर के gardens में कोई temporary shelters बना के दे देते थे, या कुछ natural caves में ये लोग अपना स्थापन कर लेते थे, धीरे धीरे ये need fulfill करने के लिए, ये सोचा गया कि अब इन monks के लिए कुछ permanent shelters बनाये जाएं, तो कुछ विहारों की स्थापना की गई, विहार मतलब monasteries, जहां पर ये लोग वक्त बिता सकते थे, अब पहले तो ये विहार wood के बनते थे, लकडी के, बाद में ये पक्के bricks और burnt bricks के बनने लगे, हम देखते हैं, इन विहारों में, जब monks रहते थे, तो इनकी जमीने usually donation द्वारा मिलती थी, यहां पर kings, merchants, landowners, इन लोगों की जमीने, जो होती थी, ये usually दान में दी गई जमीनों पर, ये monasteries बनती थी, यहां पर रहने वाले monks को local लोग, अलग-अलग gifts लाके देते थे, जैसे की food, clothing, medicines and all, ये सारी चीज़े इनको दी जाने लगी, तो इस तरीके से इन विहारों में रहने वाले monks की life आगे बढ़ती रहती थी, धीरे-धीरे इन monasteries की presence के कारण, हमारे Indian subcontinent में, Buddhism, Genism और प्रगाड रूप में अपना अस्तित्व दिखाने लगा, और यहां तक की ये Indian subcontinent के बाहर भी फैल गया, so thank you very much, I hope now you got the topic, still अगर कोई doubts है तो नीचे comment box से comment करना मत बूलना, take care, bye bye